1318 से थोड़ा ऊपर तक वाटर लेवल पहुंच गया था। जैसे मैंने मेंशन किया था कि FRL से ये 6 फुट ऊपर था। तो राजस्थान के चीफ सेक्रेटरी से बात करके हम लोगों ने राजस्थान के जो 3 डैम हैं, एक जवाहर सागर, एक राणा प्रताप सागर और कोटा बैराज, जो डाउनस्ट्रीम में पड़ते हैं, उन सब में भी सभी गेट्स को खोल के और वहां पे राहत और बचाव की तैयारी के लिए उनको पहले से बता दिया था। पर चूंकि FRL level पार हो गया तो इसलिए उसकी जो बैक वाटर होता है उससे हमारा नीमच में रामपुरा बस्ती में और करीब इनिशियली 54 गांव और उसके बाद फिर 33 गांव तक हमारे यहाँ पे काफी फ्लडिंग हो गया, जिसके बारे में आप लोगों ने आज रिपोर्ट भी पढ़ा होगा। 1183.9 यानी कि पूरे मध्य प्रदेश में करीब 33% अधिक बारिश हो चुकी है। पश्चिम मध्य प्रदेश में कुछ ज्यादा हुआ है, पूर्वी मध्य प्रदेश में इवन दो करीब करीब नॉर्मल है, सीधी और शहडोल इन एकाध जिलों में थोड़ी सी कम बारिश हुई है। मोटा मोटी मध्य प्रदेश में 30% अधिक बारिश हो चुका है और उसका जो भी इम्पैक्ट है वो तो आप इमेजिन कर सकते हैं। इंडिविजुअल डिस्ट्रिक्ट्स की क्या डेटा है वो हम PR department को दे देंगे, तो वो आपको उसकी कॉपी बना के आपको अवेलेबल करवा देंगे। ये जनरल स्थिति है मध्य प्रदेश में बारिश की स्थिति में। गवर्नमेंट ने एक डिटेल मीटिंग किया था मध्य प्रदेश की बरसात पूर्व तैयारी के बारे में, और प्रत्येक जिले में कहाँ कहाँ पे बाढ़ आ सकती है, कहाँ कहाँ पे हमें होमगार्ड डिप्लॉयमेंट करना है, SDRF deployment करना है, बोट्स हैं कि नहीं, लाइफ जैकेट्स हैं कि नहीं, इन सब की एक इन्वेंट्री लेके 3 महीने पहले रेवेन्यू डिपार्टमेंट में, और इसके लिए मैं मनीष रस्तोगी जी जो बैठे हुए हैं उनको विशेष रूप से धन्यवाद देना चाहूंगा, हम लोगों ने तैयारी प्रारंभ कर दी थी। गेट पहले से ही खोल दिए गए थे। तो ये जो अचानक एक ह्यूज सर्ज आया प्रतापगढ़ एरिया में बारिश होने की वजह से, जो इनफ्लो गांधी सागर में करीब 4-5 लाख क्यूसेक्स का आता था, वो अचानक बढ़ के 16 लाख जब।